इनको बिले करना है जब से पहले मैंने क्या होना है एंकर होना है आप इदर पीछे की तरफ भी इंकर हो सकते हैं इदर लूब बना रहा है ताइप से एक बेर हो जाएप आगे से बिली कर रहे हैं तो आपने नौ मली क्या कर रहा है बिले कितने टाइप से कर सकते हैं हम लोग कौन कौन सी बिसिकली दो टाइप से बिले कर सकते हैं एक होता है आपका बाडी बिले और एक होता है मेकेनिकल बिले बाडी बिले से आप लोग क्या समझते हैं जो भी आपके पाद टेकनिकल एक इनका यूस कर रहा है वह आपका आगया मेकेनिकल बिले अभी अगर बाडी बिले आपके पास कोई भी एक्यूप्मेंट नहीं है आपने सिंपली यह रोप क्लाइमबर से अपने क्या किया इस तरीके से रोप लिया अपने कमर के पीछे से और आपने उनको इस तरीके से क्या कर रहा है आप इंको सेप्टी प्रोवाइड कर रहे है यह आपका हो गया बाडी बिले यह पकड़िया और आपने क्या करना है अभी जैसे बाडी बिले में भी आपकी द स्टैंडिंग हिप दिले आपने किस तरीके से करना है यह जो क्लाइमबर वाला जो में रोप होगा यह आपके लेफ्ट हैंड में आ गया आपका जो यह बाकी जो डेट रोप है आपका यह राइट हैंड पर अभी आपका क्लाइमबर आगे आ रहा है आपने क्या किया आप दोनों हाथ भी आगे ये left hand आपका आगे गया आगे से इसने आपने पुल किया यहाँ पर आपने लॉक किया दोनों हाथ चे इनकेज वह अगर फॉल हो जाता है तो आपने इस तरीके से लॉक करना है यह कौन सा बिले है आपका बॉडी बिले में आगे आपका इस्ट्रैंडिंग फिले इसी में अगर रॉक फेस में कहीं पर बैटने लाइक जगा है और आप उपर से बिले कर रहे हो अपने नीचे वाले बॉटम अप टू बॉटम अगर बिले कर रहे हो आप लेर हो और वहां बेटने लाएक जगा हैं तो आप क्या कर सकते हैं नोंली बैटके भी इस टाइप से बिले कर सकते है मुंत इसलिडेसे बैटे हिट वहां पर आप सुम्पली इसी में आपका हाटा है तो हीदल बें हैसी डीयमें संच है मूणिन में हाप इस सॉन्ट्र ले के यहाँ से तरीक क्लाइमबर है इसमें आपने सिंपल ही क्या करना है रोप इस हाथ से आपने लेप्ट हैंड से रोप को पुल किया राइट हैंड से नीचे की तरफ और यह हाथ यहां पर आपका पीछे की तरफ लॉक होगा लेर हो गया तो यह हो गया अगर आपके पास नहीं है या आपने क्या करना है बहुत थोट टाइम में आपने यह बिले करनी हो